स्टूडियो में आशुतोष और संजय कुमार का भी लेकिन शुरुआ शिवम त्यागी आपसे करूँगा कितने लोगों की लिस्ट आ रही है शिवम और कब आ रही है कुछ तो बताईए भाई थोड़ी बहुत दोस्तीन भाई है किसी को पता नहीं चल रहा है कब आएगी कौन होगा कुछ तो बताईए दोस्त को दोस्त की भलाई में रहना चाहिए मेरी तो नौकरी भी नहीं नहीं है वो भी अभी अडौक ही है इसमें भी आप ऐसा कटाक्ष करके अगर चाहते हैं कि मेरी नौकरी चली जाए तो विशय अलग है ये तो दोस्त वाली बात हुए लेकिन कारे करता होने के नाते भी मैं चोटा कारे करता हूँ और मुझे लगता है कि महां तक accessibility नहीं है मानता हूँ कि जल्द ही जिस तरीके से बैठक होई एक लंबी बैठक चली सवातीन साड़तीन बजे आदर ने प्रधान मंतरी जी निकले उसके बाद में ग्रह मंतरी जी निकले आदे गंटे बाद तो किसी हद तक कही न कहीं जो चीजें प्लान हुई होगी या जो फाइनल जिसके काटेंगे टिकेट तब पता चलेगा कि वो चुप-चाप स्विकार करता है फैसले को या नहीं करता है आने तो दीजे पहले ना पांच साल चुनाओ की तैयारी करे तो उसमें एक हलका सा नाराजगी कहिए यू कहिए थोड़ा अपने अपमें दुख होनाने वारे है लेकिन बावजूद उसके अल्टमेटली वो पार्टी के साथ पार्टी की विचारधारा के साथ और पार्टी की कैंडिडेट के साथ चलते ही अच्छा वोट तो मोदी के नाम पर पढ़ना है तो उम्मीदवार कोई भी हो उससे क्या फरक पढ़ता है मेरा सवाल आप समझ गए ना मैं पूछना यह चा रहा हूं क्या इस बार सिटिंग MPs बहुत सारे बदले जाएंगे क्या क्या क्योंकि वोट कोई भी हो वो और जो प्रचंड बहुमत से तो साथ ही लेकर आए पार्टी के विचारधारा को भी अगले सतर तक आगे लेकर जाएंगे साथ में अगर उसमें यूथ का जलक हो तो और बहतर बात है कहीं पर तरजूर्बे क्या वशकता है तो उसकी भी चाहिए क्या और दूसरी सीट के अ लड़ना चाहिए था के नहीं लड़ना चाहिए था के नहीं लड़ना चाहिए अभी मेरे पास इस बात का कोई जवाब ही लगना चाहिए